द्वितीय वर्ष भूगोल के विद्यार्थियों के लिए आज हम मानव भूगोल के अंतर्गत जनसंख्या जनसंख्या की वृद्धि, जनसंख्या संबंधित कोई सिद्धांत हैं तो वे इसके बारे में पढ़ाई करेंगे। तो विद्यार्थियों, अगर ऐतिहासिक दृष्टि से देखा जाए, मानव की जनसंख्या के बारे में हम जानने जा रहे हैं तो सबसे पहले ऐतिहासिक काल में वो काल है जिसमें भोजन संग्रह और आखेट व्यवस्था, ये दोनों इसमें शामिल किए गए। पाँच लाख साल पहले मानव ने अग्नि का प्रयोग करना शुरू कर दिया था और आज से लगभग डेढ़ साल, डेढ़ लाख साल से पचास हज़ार साल पहले तक आधुनिक मानव यानी कि होमो सेपियंस धरती के ऊपर देखा गया है। फिर धीरे धीरे धरती के अलग अलग कोनों में, अफ्रीका में, कहीं एशिया में अलग अलग प्रकार के मानव का पता लगा है, उनकी खोपड़ियाँ उनके अस्थि पंजर से पता लगाया गया है। कृषि की क्रांति जो दस हज़ार साल पहले हुई है, उस समय दुनिया की जनसंख्या में पहली बार बढ़ोतरी देखी गई, क्योंकि खेती बाड़ी से अपने उदर पूर्ति के लिए पर्याप्त सामग्री मानव को उपलब्ध हो गई और भूख के कारण से होने वाली मौतों पर अंकुश लग गया। तो इस रूप में देखा जा सकता है कि लगभग तीस लाख लोगों का अंदाज़ा लगाया गया है। ये काफ़ी पहले जब हिम आवरण के समय में, और इसी प्रकार से पंद्रह हज़ार साल के बाद तिरपन लाख की आबादी पूरी दुनिया की मानी गई है। और कृषि क्रांति के समय में वृद्धि देखी गई, क्योंकि पशुपालन और पौधों का पालन ये दोनों इसमें शुरू हो गए। और ईरान, इराक जहाँ पर भी उर्वर भूमि मिली उस जगह पर खेती बाड़ी शुरू हो गई, तो जनसंख्या भी तेज़ी से बढ़ी ऐसे समय में। दजला, फरात, नील नदी की घाटी, ये पाँच हज़ार से लेकर छः हज़ार साल पहले की बात है। तो उस समय आठ करोड़ पैंसठ लाख की आबादी का अंदाज़ा लगाया गया है और जनसंख्या का घनत्व था मात्र एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इसी प्रकार से सन एक एडी यानी एक ईस्वी में 20 करोड़ 20 करोड़ लोगों का अंदाज़ा लगाया, 20 करोड़ की आबादी थी। फिर इसी क्रम में एक हज़ार ईस्वी में देखें तो 30 करोड़ थी। पूरे एक हज़ार साल बीतने के बाद मात्र 10 करोड़ की आबादी बढ़ी। फिर सन 1750 में 80 करोड़, सन 1850 में 100 करोड़, 1930 में 200 करोड़, उन्नीस सौ बासठ में 300 करोड़, 1975 में 406 करोड़, उन्नीस सौ सतासी में 500 करोड़ हो गए, उन्नीस सौ निन्यानवे में 600 करोड़ हो गए, 2001 ईस्वी में 613.7 करोड़ हो गए और 2011 में विद्यार्थियों हम लोग धरती पर 700 करोड़ हो गए, यानी 7 अरब हो गए। अब अंदाज़ा ये लगाया गया है कि सन 2025 जो कि ज़्यादा दूर नहीं है, क्योंकि हम अभी सिर्फ चार साल पीछे ही हैं, सात सौ इक्यासी दशमलव आठ करोड़ की आबादी दुनिया की हो जाएगी और 2050 में तो ये बढ़ कर के 903.6 करोड़ हो जाएगी, ऐसा आकलन किया गया है। यानी बाद के समय में हम देखते हैं कि जैसे 1750 में 80 करोड़ और 1850 में 100 करोड़, यानी कि पूरे 100 सालों के अंदर जाकर के 20 करोड़ की आबादी बढ़ी, जबकि इसके बाद के जो 100 करोड़ की आबादी बढ़ी है वो 80 सालों में ही बढ़ गई। 1930 में जब 200 करोड़ थी, सिर्फ 32 साल के बाद 100 करोड़ आबादी बढ़ गई। अगले 100 करोड़ के लिए तो सिर्फ 13 साल ही काफ़ी थे और अगले 100 करोड़ के लिए सिर्फ 12 साल में बढ़ गई 100 करोड़ आबादी, और 500 करोड़ से लेकर 600 करोड़ की आबादी होने में तो सिर्फ फिर से 12 साल ही लगे। और अगले 100 करोड़ के लिए हम देखेंगे कि फिर से 12 साल लगे। ये 12-12 साल में 100-100 करोड़ की आबादी बढ़ती जा रही है। इतनी द्रुत गति से आबादी बढ़ रही है। यानी मोटे तौर पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम 2022 या 2023 सन में देखेंगे कि आबादी 8 अरब हो चुकी है। इतनी तेज़ गति से आबादी बढ़ती जा रही है। ये हम दुनिया की आबादी की बात कर रहे हैं।
प्राचीन मध्यकालीन समय में देखें तो जनसंख्या बहुत ज़्यादा नहीं थी, तीस करोड़ थी मात्र, और पूरी दुनिया में फैली हुई भी नहीं थी। संकेंद्रण था Manchuria, Korea, Mongolia, Turkestan, Vietnam और चीन, और फिर रोमन सभ्यता वाले इलाके। पहले के समय में अनेकों रोगों से और युद्ध से हजारों की तादाद में लोग हताहत होते रहते थे। इसके अलावा दुर्भिक्ष, अकाल और भुखमरी की समस्या भी हमेशा रहती थी। महामारियाँ आती थी, बहुत बड़े बड़े संख्या के अंदर लोगों को काल के काल में ले जाती थी। आधुनिक काल में अगर हम देखें, 1650 के बाद इसको माना गया है, तो आबादी साढ़े इक्यावन करोड़ थी, जो 1950 में बढ़ कर के 250 करोड़ हो गई है, पाँच गुना। यानी बहुत ही तेज़ गति से आबादी आधुनिक काल में आकर के बढ़ी है। चूँकि चिकित्सा के मामले में, सामाजिक कल्याण के मामले में, खेती-बाड़ी, भोजन की व्यवस्था, शिक्षा, इन सभी चीज़ों से, अनेकों सुविधाओं के बढ़ जाने से जनसंख्या बहुत द्रुत गति से बढ़ी है। 1750 से लेके 1900 के बीच में जो वृद्धि दर थी वो 4 से 5 व्यक्ति प्रति हजार थी प्रतिवर्ष, और 1900 से 1950 के बीच में ये लगभग दोगुनी हो गई, और 1950 के बाद इसमें फिर से उछाल आ गया। यानी हम देखें सन 1800 में आबादी एक अरब, 1930 में 2 अरब, 1960 में 3 अरब, 1974 में 4 अरब, 1987 में 5 अरब, 1999 में 6 अरब, 2011 में 7 अरब, 2023 में 8 अरब। इस प्रकार से आबादी बहुत तेज गति से बढ़ती भी रही। अब जनसंख्या की वृद्धि को मापे जाने के बारे में जानेंगे। विद्यार्थियों, किसी भौगोलिक क्षेत्र की जनसंख्या के आकार में एक निश्चित समय में होने वाले परिवर्तन को जनसंख्या वृद्धि कहा जाता है।
जनसंख्या के परिवर्तन में धनात्मकता या ऋणात्मकता पर ध्यान नहीं दिया जाता, इसे कुल संख्या के रूप में ही मापा जाता है। प्रतिस्थापन प्रक्रिया विधि में मृत्यु का प्रतिस्थापन जन्म से माना जाता है। इसके लिए सूत्र है, जनसंख्या वृद्धि बराबर है प्राकृतिक वृद्धि, यानी कि जन्म में से मृत्यु को घटा दे, बटे मध्यवर्षीय जनसंख्या गुणा सौ। ये जनसंख्या वृद्धि वास्तव में तो प्राकृतिक वृद्धि दर ही होती है, क्योंकि इसमें केवल जन्म दर और मृत्यु दर के आंकड़ों को आधार मान के ही गणना की जाती है। हाँ, प्रवास के प्रभावों का ध्यान इसमें नहीं रखा जाता। प्रवास के आंकड़ों को सम्मिलित करके जनसंख्या वृद्धि इस सूत्र से नाप सकते हैं। देखिए, जनसंख्या वृद्धि दर बराबर है प्राकृतिक वृद्धि दर जमा आई माइनस ई बटे मध्यवर्षीय जनसंख्या गुणा सौ। यहाँ पर प्राकृतिक वृद्धि दर तो है जन्म दर माइनस मृत्यु दर, और आई है आप्रवासी और ई है बहिर्गमनी, यानी बाहर जाने वाले। तो इस प्रकार से जनसंख्या वृद्धि के लिए फार्मूला है P two minus P one. P two है द्वितीय जनसंख्या में, द्वितीय जनगणना में जनसंख्या, और पी वन है प्रथम जनगणना में जनसंख्या। इस प्रकार से ये सूत्र इसमें काम करता है। वार्षिक वृद्धि दर को देखें तो जनसंख्या के भौगोलिक विश्लेषण में प्रति दशक जीरो अंतर पर जनसंख्या वृद्धि की गणना करके उसका निरूपण करते हैं, और सूत्र है वृद्धि दर का, वास्तविक वृद्धि दर आर बराबर है P N minus P zero बटे पी जीरो गुणा सौ। आइए विद्यार्थियों, अब हम जानते हैं जन्म दर और मृत्यु दर के बारे में। जन्म दर क्या होती है? एक साल में प्रति हजार जनसंख्या पर जीवित जन्म को जन्म दर कहते हैं, और एक वर्ष में प्रति एक हजार जनसंख्या पर होने वाली मृत्यु को मृत्यु दर कहते हैं।
अब है शिशु मृत्यु दर। तो प्रतिवर्ष एक हजार जीवित जन्मों पर होने वाली एक वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु शिशु मृत्यु दर कहलाती है। इसी संदर्भ में बालक मृत्यु दर व बालिका मृत्यु दर की गणना भी की जाती है। अब है मातृ मृत्यु दर। प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर गर्भावस्था, संतानोत्पत्ति और अन्य शिशु जन्मों के कारण होने वाली स्त्रियों की मृत्यु, इसे कहते हैं मातृ मृत्यु दर। सामान्य जनन दर उत्पादक आयु वर्ग यानी कि पंद्रह से लेके उनचास की प्रति हजार विवाहित स्त्रियों पर जीवित जन्म से आकलित की जाती है। इसी प्रकार जनन अनुपात प्रति हजार उत्पादक आयु वर्ग जो कि पंद्रह से उनचास वर्ष है की स्त्रियों पर पाँच साल से कम आयु के बच्चों की संख्या, इनका अनुपात जो होता है उसे संतान स्त्री अनुपात कहते हैं। ये कुछ दरों के बारे में माप हुए, बड़े महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार अब जनसंख्या की वृद्धि को नियंत्रित कौन से कारक करते हैं, इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है। जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं जो किसी प्रदेश में जन्म दर, मृत्यु दर, स्थानांतरण को नियंत्रित करते हैं, क्योंकि इन्हीं तीन क्रियाओं को प्रभावित करके जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित किया जा सकता है। इन तीन क्रियाओं को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, आइए उनके बारे में जानें। पहला है जन्म दर को प्रभावित करने वाले कारक। जन्म दर को प्रभावित करने वाले कारकों में जैविक, जनांकिकीय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक कारकों की मुख्य भूमिका होती है। इनमें उर्वरता, वैवाहिक आयु, विवाह की अवधि, यौन स्वभाव, ये सब आधारभूत कारक हैं जो जन्म दर को प्रभावित करते हैं। जैविक कारकों में देखें तो प्रजाति, स्वास्थ्य और स्थानांतरण, आनुवंशिक जननता, इनको शामिल किया जाता है। ये देखा गया है कि अलग अलग प्रजातियों में जन्म दर अलग अलग होती है। ब्राज़ील के एक आहारविद हैं डी कास्ट्रो, उन्होंने किताब लिखी है ज्योग्राफी ऑफ हंगर, और इसमें उन्होंने बताया है कि प्रोटीन ग्रहण और मानव उत्पादकता में प्रतिकूल संबंध होता है, यानी ज़्यादा प्रोटीन ग्रहण करने वालों में जनन क्षमता कम होती है। जनन क्षमता या उर्वरता ये जन्म दर को प्रभावित करती है। स्त्रियों में यौन परिपक्वता, यौनारंभ से रजोनिवृत्ति तक की अवधि में जनन क्षमता या संतान उत्पादन क्षमता होती है। ये अवधि सामान्यतया तो चौदह से उनचास साल की आयु में मिलती है और पुरुषों में दो तीन साल के बाद शुरू होती है और काफ़ी देर तक चलती रहती है। जनांकिकीय कारकों में आयु, यौन संगठन, आवास, महिलाओं की कार्य संलग्नता, ये सब महत्वपूर्ण है। यौन अनुपात में असंतुलन प्रतिकूल कारक है। व्यवसायगत महिलाएँ बड़े परिवार की विरोधी होती हैं। सामाजिक कारकों में वैवाहिक आयु, विवाह की अवधि, यौन स्वभाव, ये भी जन्म दर को प्रभावित करते हैं। यौन व्यवहार उदार होने, वैवाहिक संबंधी प्रगाढ़ न होने वाले समाज में रति रोग मिलते हैं, जिसके कारण जन्म दर में कमी आ जाती है। सहवास में चक्रानुक्रम न होने से भी स्त्रियों में उर्वरता खत्म हो जाती है। लंबी अवधि तक स्तन संचरण कराने से, स्तनपान की पूर्ण अवधि तक सहवास न करने से भी गर्भधारण दर में कमी आ जाती है। शिक्षा जन्म प्रतिरूप को प्रभावित करती है। साक्षरता और जन्म दर में भी प्रतिकूल संबंध है। भारत में एक सर्वेक्षण ने बताया है कि स्नातक या इंटरमीडिएट उत्तीर्ण स्त्री के दो बच्चे और हाई स्कूल उत्तीर्ण हो तो चार दशमलव छः बच्चे, मिडिल स्कूल उत्तीर्ण के पाँच बच्चे, निरक्षर औरतों के छः दशमलव छः बच्चों का औसत मिलता है। परिवार में प्रतिष्ठा, परंपरा, रीति रिवाज आदि भी जन्म दर में वृद्धि करते हैं और परिवार नियोजन के उपायों के प्रति लोगों की धारणा भी महत्वपूर्ण है। भारत में पहले तो उपायों से परहेज, विलंबित विवाह, निषेधित विधवा विवाह प्रमुख नियंत्रक उपाय थे और सुधारक उपायों में एबॉर्शन, भ्रूण हत्या आदि हैं। इस प्रकार से आर्थिक कारकों में देखें तो परिवार का जीवन स्तर, आहार ये महत्वपूर्ण है। राजनीतिक कारकों में देखें तो सरकारी नीतियाँ जो जन्म दर को नियंत्रित करती हैं। तो ये एक बड़ा कारक हुआ जनसंख्या को बढ़ने की वृद्धि के प्रभावित करने वाला। अन्य कारकों और जनसंख्या के बारे में अन्य पक्षों को अगली कक्षा में हम जानेंगे।